दोस्तों, आज हम आप लोगों को एक ऐसे जीव के बारे में बताने जा रहे हैं, जो देखने में बेहद खूबसूरत है। तो वीडियो को पूरा देखें। हिंद महासागर में अफ्रीका के पूर्वी तट पर स्थित एक मेडागास्कर द्वीप है। यह विश्व का चौथा सबसे बड़ा द्वीप है। यहाँ विश्व के पेड़ों और जीवों की प्रजातियाँ मौजूद है। उन्हीं में से एक है लीमा नाम का यह जीव। बंदर से मिलता जुलता यह जीव दशकों से इस द्वीप पर राज करता आ रहा है। लिहाजा आज यहाँ लगभग लीमा के सौ से ज़्यादा प्रजाति पाई जाती है। यह ज़्यादातर जंगल या पेड़ों पर रहना पसंद करते हैं। आज हम आपको इस अद्भुत जीव से जुड़ी दस रोचक बातें बताते हैं। नंबर वन, ज़्यादातर लीमा फल खाकर जीते हैं। ये पौधे, कीट, खटमल या फलों पर ज़िंदा रहते हैं। नंबर टू, ये समूह में रहना पसंद करते हैं। इनके समूह को ट्रूप कहते हैं। नंबर थ्री, आपको जानकर आश्चर्य होगा कि यहाँ नर नहीं बल्कि मादा लीमा का शासन चलता है। नंबर फोर, लीमा के हाथ और पैर काफी हद तक इंसानों जैसे होते हैं। यहाँ तक कि इनकी फिंगरप्रिंट्स भी होते हैं। नंबर फाइव, लीमा के साइज और वजन उसकी प्रजाति पर निर्भर करते हैं। सबसे कम वजन का लीमा 10 ग्राम का होता है। नंबर सिक्स, सबसे बड़े साइज का लीमा गोरिल्ला जितना विशाल भी हो सकता है। इंद्री नाम की प्रजाति लीमा में सबसे विशाल होती है। नंबर सेवन, मादा लीमा अपने बच्चों को अपने मुंह में दबा कर रखती है जब तक कि वह बच्चा अपनी मां की पीठ पर लटकने लायक नहीं हो जाता। नंबर एट, कई लीमा लंबे समय तक बिना खाए भी रह सकते हैं। मोटी पूंछ वाले लीमा सात महीनों तक बिना खाए रह सकते हैं। नंबर नाइन, लीमा की सूंघने की शक्ति बहुत तेज होती है। वहीं रात के वक्त या अंधेरे में भी यह साफ साफ देख सकते हैं। नंबर टेन, लीमा अपना ज्यादातर समय पेड़ों पर गुजारते हैं। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक, शेयर एंड कमेंट जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। धन्यवाद।